हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे और मैं भी बहुत अच्छे से हूँ। तो बस अभी सुबह का टाइम है और नाश्ता बन रहा है। आज दिन है संडे और साथ में संडे के <laughs> साथ और क्या है, आज है हम लोग की वेडिंग एनिवर्सरी। और सभी लोग पूछते हैं, बार बार पूछते हैं कि हम लोग की शादी को कितना साल हो गया, तो 18 साल पूरा हो गया, अब 19वां लग रहा है। बहुत ही लंबा समय हम लोग तय किए हैं और बहुत अच्छे से तय किए। ये 18 साल पता नहीं चला कि कैसे बीत गया। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे रोटी बन रही है और आलू गोभी की सब्जी बनाए हैं सुबह सुबह। सोचे ना कि जो शुरुआत है वो थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए, तो बस आलू गोभी की सब्जी खाएंगे, रोटी खाएंगे और जीसू के लिए बनाएंगे चाय और पाव <laughs> क्योंकि आज संडे है तो जीसू थोड़ा सा देर में उठता है। तो यहाँ पे ये नाश्ता कर रहे हैं और साथ में इनको आमलेट भी बना के दे दिए, जो कि पहले <laughs> नहीं बताए। तो बस आमलेट और ये सब्जी खा रहे हैं और एकदम नहा के तैयार हो गए हैं। मेरा घर का सारा काम हो गया था। तो टाइम अभी हो रहा है 6:30 और हम लोग टहलने के लिए जा रहे हैं। और ये जो नया वाला सूट था ना, जो ये मुझे <laughs> गिफ्ट दिए थे, तो ये वाला सूट पहन लिए क्योंकि आज है वेडिंग एनिवर्सरी। तो सारा दिन तो हम लोग का ऐसे ही बीत गया, सारा दिन कोई भी ब्लॉग नहीं बनाए थे, नहीं अच्छा लगा। लेकिन हाँ, शाम को अभी चेंज कर लिए हैं और हम लोग टहलने के लिए जा रहे हैं। जीसू को नाश्ता दे दिए हैं, ये घर में रहेगा और जिया नहीं है, जिया खेलने के लिए गई। चलिए तो टहल के आते हैं और उसके बाद फिर देखते हैं कि क्या करेंगे। आज सारा दिन तो ऐसे ही बीत गया, लेकिन हाँ थोड़ा सा कुछ खाने पीने का कुछ इंतजाम करेंगे और आज खाना ये बनाएंगे, ये बोले हैं। तो आज मेरा थोड़ा सा टेंशन फ्री है। चलिए, तो बहुत दिनों बाद हम लोग ऐसे कॉलोनी में टहल रहे हैं और ये तो अधिकतर जैसे निकल जाते हैं आजकल, लेकिन मैं बहुत कम। ऊपर से आज ना मेकअप वेकअप करके <laughs> टहलने के लिए निकले। अरे शादी का सालगिरह है, सबको पता भी तो चलना चाहिए। तो ये जा रहे हैं कुछ पैसा निकालने के लिए। सुबह से कुछ प्लानिंग नहीं था ना कि क्या करना है, तो अभी हम लोग फ़िलहाल के लिए ना सोच रहे हैं कि केक ले लें बच्चों की खुशी के लिए। छोटा सा केक लेंगे, बहुत बड़ा केक नहीं लेने वाले हैं। तो वही गए हैं, पैसा निकालेंगे। पहले हम लोग घर जाएंगे, घर से बाइक लेंगे और उसके बाद फिर जाके। और हमको ना एटीएम से पैसा निकालना आज तक नहीं आई, मुझे कितनी बार लेके आए, बोले कि सीख लो कि कैसे निकालते हैं, लेकिन हमको आज तक नहीं। एक बार तो हम आए थे यहाँ पे सीखने के लिए, ये हमको लेके गए और जब तक हमको सिखा रहे थे तब तक लंबी लाइन लग गई थी, आके नहीं सीख पाए तो हुआ कि चलो घर। हम कार्ड ही उसमें डालते रहा तो हमें डर लगता है।
पता नहीं है भी कि नहीं, बस। और नया नया सूट पहने और ऊपर से स्वेटर पहन लिए। ठंड उतनी नहीं है, लेकिन फिर भी हवा चल रही है ना तो थोड़ा अभी बाइक से जाएँगे ना तो ठंड लगेगी। तो हम लोग टहल के आ चुके हैं और यहाँ पर बैठे हुए बाहर ही हैं। जिया गई है हेलमेट लेने के लिए और चाबी, और साथ में जिया भी जाएगी क्योंकि अब जिद कर रही है कि हम भी जाएँगे तो वो भी जाएगी। तो हम लोग आ गए हैं चाउमीन लेने के लिए और आज ना चाउमीन लेने के लिए बहुत दूर आ गए हैं एकदम मेन रोड पे। और पहले यहाँ पर हम लोग ना डोसा खाने के लिए आते थे, तो यहाँ पे मैं आप लोग से बात कर रही थी, लेकिन इतना ज़्यादा साउंड था ना क्योंकि पीछे टीवी चल रहा था। तो पहले यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा भीड़ होती थी और हम लोग डोसा खाने के लिए अधिकतर यहाँ पर आते थे। और पीछे देखिए आप लोग कितना खाली है, सिर्फ दो एक वहाँ पे जेंट्स हैं जो डोसा खा रहे हैं। यहाँ का डोसा पहले बहुत अच्छा था, लेकिन अब ऐसा है ना कि जगह जगह मिल जाता है, लेकिन वो चीज़ नहीं है। तो बस यहाँ पर हम लोग खा रहे हैं। अब आए हैं तो उतना देर वेट करना है जब तक चाउमीन, तो मीठा खा लेते हैं और शादी के सालगिरह है तो मुँह मीठा तो करना बनता है। तो यहाँ पे हम लोग रसमलाई खा रहे थे और ये खा रहे थे रसगुल्ला। तो हम लोग मेन रोड पे आए, ये देखिए आप लोग। तो फिलहाल के लिए चाउमीन ले लिए और अब चलते हैं केक के लिए। क्या लेगी अब? तो जिया को चॉकलेट लेना <laughs> बच्चों को लेकर आइए ना तो यही होता है कि ना बच्चे कुछ एक्स्ट्रा लेने लगते हैं। ये देखिए जिया लेकर अब आ रहा है। अब चलेंगे केक के लिए और उसके बाद शोर हो रही है, बाद में बात करते हैं। तो वहाँ से निकलने के बाद हम लोग केक लेने के लिए आ गए हैं और यहाँ पे हम लोग केक लेने नहीं आते, जैसे हम लोग की ये <laughs> शॉप नहीं है, हम लोग रेणु सागर से ही अधिकतर लेते हैं। तो हुआ ये कि अब यहीं से निकल रहे थे तो ये बोले कि केक ले लो, यहीं से ले लेते हैं। और ऐसा होता है कि अगर जैसे पहले से प्लानिंग होती ना तो हम लोग ऑर्डर दे देते, लेकिन आप लोग समझ सकते हैं कि हम लोग वेडिंग एनिवर्सरी नहीं मनाते हैं। और मैं बीच में सोची दोपहर में, क्योंकि बच्चे इतना जिद कर रहे थे केक केक ना, तो मैं सोची कि ऑर्डर दे दूँ। एक बार उनको मैसेज भी किए, लेकिन फिर ना अंदर से दिल गवारा नहीं कर रहा था कि अच्छा नहीं लग रहा था ना बेमन से क्या केक के लिए। लेकिन फिर बच्चों की जिद के आगे शाम को हम लोग को हारना पड़ा और यहाँ पे जो था उसी में से लेना था, तो पसंद तो नहीं था लेकिन फिर भी ले लिए बटर स्कॉच। तो ये देखिए पैक करा और मेरा मूड ख़राब है क्योंकि ना जब भी पैसा लगता है तो अच्छे चीज़ पे, जैसे जो मन लायक हो तो वो <laughs> लीजिए तो अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पे मिल गया।
तो फ़िलहाल के लिए केक ले लिए हैं, लेकिन मन लायक केक नहीं मिला क्योंकि ऑर्डर देते तो ज़्यादा अच्छा मिल जाता। फ़िलहाल के लिए ठीक है, काम चलाओ हो जाएगा। तो केक लेके अब सीधे चलेंगे घर, क्योंकि अभी बच्चों को जाना है बर्थडे में। जो छोटा वाला देवर है, जो सबसे छोटा है, उसकी बेटी का भी बर्थडे आज ही होता है। तो दोनों बच्चे जाएंगे बर्थडे में और हम लोग नहीं जाएंगे, क्योंकि ये हर साल है कि हम लोग दोनों लोग नहीं जाते हैं। ये आज के दिन ना कहीं नहीं जाना पसंद करते हैं। तो जब उसका बर्थडे रहता है ना तो सब लोग जाते हैं, लेकिन हम दोनों नहीं जाते हैं। तो बस यहाँ पे अभी केक काटेंगे, चाउमीन खाएंगे और उसके बाद दोनों बच्चे बाइक से चले जाएंगे और हम लोग घर ही में रहेंगे। तो ये है। और हम पहले सोचे थे ना कि खाना ये बनाएंगे, लेकिन फिर जब हुआ ना कि बर्थडे में बच्चे जा रहे हैं, जब वो फ़ोन करी अचानक में बर्थडे उन लोग सेलिब्रेट, उन लोग भी इस बार सेलिब्रेट नहीं करने वाले थे, लेकिन अचानक में जब फ़ोन आया तो ये हुआ कि दोपहर में बनाए थे चिकन, तो वही हम लोग खा लेंगे दोनों लोग और ये लोग वहाँ से खाना खा के आएंगे। तो यहाँ पे केक कट रहा है और इनका चेहरा देखिए, ना कोई खुशी ना कोई वो, लेकिन फिर भी एक ना जैसे मैं क्या उस चीज़ को मैं नहीं बता सकती हूँ और कि क्या फ़ील होता है कि ना, लेकिन फिर भी चलिए ना केक काट लेते हैं। और हम लोग कोशिश करते हैं ना कि एक दिन पहले अगर ऐसा हो तो एक दिन पहले केक को काट लो, लेकिन आज ही के दिन थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और मेरे लिए तो चलिए ठीक है, लेकिन इनके लिए काफ़ी, क्योंकि बाजी ना इनके बहुत क्लोज़ थी, तो इनका सुबह से ही मूड थोड़ा सा ऑफ ऑफ रहता है। तो यहाँ पे केक कट गया और जीसू को बहुत हड़बड़ी था कि अब जल्दी से कैमरा बंद करिए, वो सामने में केक नहीं खाया और उसके बाद फिर केक खाएगा। <laughs> तो यहाँ पे हम लोग चाउमीन निकाल रहे हैं और एक ही प्लेट चाउमीन लेकर आए थे, क्योंकि भी बच्चों को वहाँ पे जाना था ना, तो इसीलिए, ताकि थोड़ा सा बच्चे भी इंजॉय कर सके, ऐसा लगे कि हाँ आज वेडिंग एनिवर्सरी, क्योंकि साल में एक ही बार आता है। और इससे ना हम लोग को उतना तो वो नहीं होता, लेकिन हाँ बच्चों को रहता है कि ये कर ले वो कर ले, तो बस बच्चों की खुशी के लिए कर लेते हैं। तो चाउमीन वाउमीन खा चुके हैं और बच्चे चले भी गए हैं बर्थडे में। और यहाँ पे मैं चाय बना रही हूँ, ये बोले ना कि थोड़ा सा चाय बनाओ, क्योंकि टहल वहल के आए थे उसके बाद चाय नहीं पिए थे। तो बस यहाँ पे चाय पियेंगे, अरे चाय बना रहे हैं पहले भी बाद में पियेंगे। तो यहाँ पे देखिए, तो ये जो चिकन है ना दोपहर में बनाए थे, दाल चावल और सूखा चिकन बनाए थे, तो वही सब लोग खाए थे। लेकिन हाँ सारा दिन ना कोई भी मैं ब्लॉग नहीं बनाई, क्योंकि ये भी घर में थे और बेमन से कोई आता ही नहीं ब्लॉग में, तो फिर अच्छा नहीं लगता, तो इसीलिए आप लोग प्लीज़ मुझे समझिएगा। आज का ब्लॉग ना ऐसे ही थोड़ा सा रूखा सूखा है, मैं कल आप लोग को बहुत अच्छा ब्लॉग दूंगी जैसा मेरा daily routine है। लेकिन कोई कोई दिन ना ऐसा होता है, रोज़ का दिन एक जैसा नहीं होता है ना, कभी इंसान खुश होता है तो खुशी से जो ब्लॉग बनता है उसका बात ही कुछ और रहता है, और ऐसे बनता है तो वो चीज़ अलग है। तो यहाँ पे हम लोग सिर्फ वेडिंग एनिवर्सरी हम लोग का ऐसे ही जाता है।
और बर्थडे वर्डे जो भी होता है तो वो हल्का फुल्का हम लोग सेलिब्रेट कर लेते हैं। तो जब तक चाय बन रही थी उतने देर में मैं बर्तन धो ली। और यहाँ पे ये क्या कर रहे हैं, लेटे लेटे ना <laughs> रील्स बना रहे थे। आज सारा दिन ये कहीं नहीं गए, बस मार्केट गए थे, वो भी शाम को गए थे और फिर मेरे साथ टहलने के लिए गए। तो टहलने के लिए मैं तो नहीं जा रही थी, मैं बोली कि मैं नहीं जाऊँगी, लेकिन फिर ये बोले नहीं चलो चलते हैं थोड़ा देर। तो बस यहाँ पे चाय लेकर आ गए हैं और चाय पियेंगे, उसके बाद अब कुछ भी नहीं करना है, बस रोटी बनाएंगे। बच्चे आ जाएंगे ना उसके बाद फिर रोटी बनाएंगे और हम दोनों खा लेंगे। बच्चे तो खाना वहीं से खा के आएंगे। और आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करेंगे और कल मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मुझे लाइक कर दीजिएगा, मेरे मुझे मत लाइक करिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं।